Hello students of seventh standard, आज हम हिंदी का लेसन पाँच देखेंगे, बंदर का धंधा, जिसके जो कवि हैं वो नरेंद्र गोयल हैं। बहुत सुंदर कविता है ये। हम देखेंगे। इसके पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि यदि आपको मेरा ये पढ़ाना अच्छा लगता है, मेरा ये चैनल अच्छा लगता है, तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कीजिए ताकि बच्चों को इसका फ़ायदा मिल सके। और इस आ, कोई कमेंट हो आपके तो वो कमेंट बॉक्स में डालिए। चलिए हम देखते हैं कवि नरेंद्र गोयल, इनकी यह रचना है। इनका जन्म 21 अक्टूबर उन्नीस को पिलखुवा गाज़ियाबाद में हुआ, जो उत्तर प्रदेश में है। इनकी रचनाएँ हैं गीतमाला, गीत गंगा, गीत सागर, झूला झूलें, चींची चिड़िया आदि। और इनका परिचय यहाँ पर दिया गया है। नरेंद्र गोयल जी आप बाल मनोविज्ञान के ज्ञाता जाने जाते हैं। आपने बालोपयोगी बहुत सारी रचनाएँ हिंदी जगत को दी हैं, मतलब हिंदी में उन्होंने बहुत सारी रचनाएँ लिखी हुई हैं और बच्चों के लिए खासकर। प्रस्तुत कविता में कवि ने वनौषधियों द्वारा होने वाले पारंपरिक उपचारों, उसके प्रभावों पर हास्य के माध्यम से प्रकाश डाला है। ये देखिए एक सुंदर सी कविता है, एनिमल्स वगैरह हमें दिख रहे हैं ना, तो उनके द्वारा कवि ने हमें बताया है कि जंगल में भी बहुत सारी औषधियाँ होती हैं जिनका उपयोग हम कर सकते हैं। तो ये एक हंसने वाली हास्य के रूप में कविता बनाई है उन्होंने। देखिए, हाथ लगा बंदर के एक दिन टूटा फूटा आला। बंदर को एक दिन क्या मिला? टूटा फूटा आला मतलब ताखा, शेल्फ। तो वो एक टूटा फूटा उनको ताखा मिल जाता है जंगल में। झट बंदर ने पेड़ के नीचे कुर्सी मेज ला डाला और झट से बंदर जाता है और वही अपनी लकड़ी की कुर्सी और मेज वहाँ पर लगा लेता है और क्या बन जाता है? डॉक्टर बंदर, है ना। भालू आकर बोला, मुझको खांसी और जुकाम। अब सब जानवर देखते हैं कि अरे वाह, एक हमारे डॉक्टर बंदर यहाँ पर आ गए हैं, तो झट झट सब जाते हैं। तो सबसे पहले कौन जाता है? भालू। क्या बोलता है कि मुझे खांसी और जुकाम हो गया है। बंदर बोला, तुलसी पत्ते पीपल की जड़ थाम। बंदर क्या बोलता है कि तुलसी पत्ते हैं, पीपल की जड़ है, उन्हें पानी में उबालो, पानी में तुम उन्हें उबालो, सुबह शाम को लेना। आप क्या करना, तुम तुलसी के पत्ते, पीपल की जड़, उन्हें पानी में उबालना और सुबह शाम को पी लेना। खांसी जब छू मंतर होए, फीस तभी तुम देना। और तुम फीस कब दोगे? जब तुम्हारी खांसी पूरी तरह से चली जाएगी। छू मंतर होना मतलब गायब होना। जब खांसी तुम्हारी गायब हो जाएगी तब तुम आकर मुझे फीस दे देना। बिल्ली बोली, अब कौन आती है? बिल्ली आती है। बिल्ली बोली, मुझको आया 104 बुखार। अब बिल्ली को कितना बुखार आया है? 104। मैं शिकार पर कैसे जाऊं, जल्दी इसे उतार। और वो बंदर को बोलती है कि अब मैं शिकार पर कैसे जाऊंगी, अब मुझे बुखार आया हुआ है, इसलिए इसे अब जल्दी से उतारो।
बंदर बोला, रस गिलोय का तीन बार तुम पीना। अब बंदर क्या बोलता है कि तुम, तुम्हें बुखार आया है तो तुम रस पीना, किसका? गिलोय का, है ना। आजकल तो हम गिलोय का नाम बहुत सुनते हैं ना, तो तुम कौन सा रस पीना? गिलोय का। कितने बार? तीन बार। कल से ही तुम डांस करोगी इना मीना डीना। और तुम कौन सा, कैसे तरह, किस तरह डांस करोगी? इना मीना डीना की तरह के जैसे डांस करोगी। तभी लोमड़ी आकर बोली, चिकना सुंदर मुझे बनाओ। अब लोमड़ी आती है, लोमड़ी क्या बोलती है? मुझे चिकना और सुंदर बनने के लिए कुछ मेडिसिन दो, कुछ दो, मैं ही दिखूं सबसे सुंदर ऐसी बूटी लाओ, और मैं सबसे सुंदर दिखना चाहिए मुझे, मैं ही सबसे सुंदर दिखूं ऐसी मुझे कुछ जड़ी बूटी दो। बंदर बोला, घी कुंवार तुम दोनों समय लगाओ। अभी कुंवार का भी एक पत्ता होता है, एक पौधा होता है, तो वो क्या बोलते हैं, उसका घी बनाओ और उसे तुम लगाओ। कितने टाइम? दो समय। चमकेगा कुंदन सा चेहरा, फीस मुझे दे जाओ। और जब तुम्हारा चेहरा कुंदन सा, हमें पता है ना कुंदन क्या होता है, स्टोन एक तरह का, तो या तो जब उसकी तरह तुम चमकने लगोगी ना, तो उस तब तुम मुझे फीस देना। चल निकला बंदर का धंधा, अब वह मौज मनाता। अब इस तरह से बंदर का धंधा तो अब चल निकला, चल निकला मतलब बहुत अच्छा चलने लगा। अब वह मौज मनाता, अब उसे खुशी होती है, अब धंधा चलने लगे तो उसे बहुत खुशी होने लगी। अच्छी अच्छी जड़ी बूटियाँ जंगल से वह लाता, और अब वो अच्छी अच्छी जड़ी बूटियाँ भी दवाई के रूप में देने के लिए जंगल से लाने लगा। बहुत सुंदर कविता है ये। इसके स्वाध्याय, इसके प्रश्नोत्तर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दूंगी।